वर्किंग कमेटी में होता है क्या सोनिय गांधी आगे रास्ती अदेख्ष के पद पर रह पाती है या फिसमें कुछ बदलाव होता है चोंकि मद्प्रदेश में पूरुमुक्य मंत्री का भी इस पर ट्वीट आया साथ इस साथ जीतू पटवारी ने भी ट्वीट किया उन्होंने का कि राउल गांधी को कमान समालनी चाहिए कॉंग्रेस पार्टी का अदेख्ष उन्हें बनाया जाना चाहिए ज्यादा जानकारी के साथ सवेगी तिनेश डांगे मासा जुड़ चुके हैं तिनेश क्या कुछ जानकारी वाकिंग कमेटी के बैठक इस वक चल र जिचेंदर सिंग है प्रियांका गांधी के राश्ट्री अदेख नीरत कुंदन है और सोसल मीडिया इंचार रोईत कुमार है वो मौजूद है तो लेकर क्या बाते रहती है अभी बैठक थोड़ी देर पहले शुरुआत हुई है और कई अधर से हैमत अभी जो है देवलू कि आखिर आज कॉंग्रेस वर्टिंग कमेटी में क्या बड़ा फैसला हो कसा है जिस तरह बैठक से ठीक पहले एक लेटर नेताओं का जिसमें लीडर्सीज में बदलावा पूनका लीग अंत्री मजेग किस तरह इस्टिटूशनल संसोधन और सुधार पारटी में संगठन म इसको दुबारा किदा जाए यह उस प्लेटर के जरीए सुधाव दिये गए थे सुधार के लिए सुधार के लिए सुन्या गांधी को अब इसको किस तरह देख दे किस तरह उते लिग दिया गया बहुती काफी एहम बैठा गया राजस्तान से बात करें तो मुखे मंतरी अ आजे माकन वीडियो पॉन प्रेंसी से जुड़े में इतली बार जब CWC बैठा कुई तथ अगस्तो तो अशो के लोट ने सब से पहले कहा था कि रहुल गांधी को अजेक्स बनाया जाना चाहिए यह वक्त आ चुका है उस वक्त भी हमने एक्स्क्लूजिव ब्रेकिंग की अज अशो के लोट क्या कैते हैं हाला कि कल ट्यूटर के जरिए उन्होंने अपनी राई दे दीए कि तौनिया गांधी मुदुदा दोर में अजेक्स लगातार बनी रहे अगर उन्होंने मन मना लिया है, ताइक कर लिया है, कोई फैसला कर लिया है, कि मुझे नहीं रहना है, तो राहम गान कर आए, और दुबारा एक बार पार्टी की कमान समाले, तो बहुत थी सियासी नजरिये से, कॉंग्रेस के नजरिये से, आज ये एहम CWC बैठक है, कि उसम पर महर लगाई जाती है, जो लेटर बंब फोड़ा है, उन लेताओं को क्या सबख सिकाने का कोई फैसला होता है, या एक बार फिर माती ना दिया जाता है, ये तमाम चीजें इसी बैठक में आज बोसक्ती है, जी चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, दिनेश तमाम जानकार के लिए, जी बैठक इस वक चल रही है, और इस बैठक में क्या कुछ पैसला होता है, वो देखने वाली बात होगी, सबकी निगाहें खास्तों पर कॉंगर्स पार्टी,